हे दोस्तों, welcome back to my new video. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब एकदम बढ़िया होंगे। तो ये देखो मैं आप लोगों को क्या दिखा रही हूँ, जो कि मैंने इसको बनाया हुआ है बोरी से और साड़ी से, तो बहुत ही प्यारा लग रहा है ना। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने छोटे-छोटे जो है चार चार इंच से पीस काट लिया हुआ है साड़ी का। तो ये देखिए इस तरह से मैंने काट लिया हुआ है और उसी के साथ मैंने काट लिया हुआ है बोरी। तो चलिए पहले मैं आप लोगों को दिखा दे रही हूँ कि साड़ी हमारी जो थी ये कट पीस बची हुई थी, इसका मैंने और भी चीज़ बनाया हुआ है, वो भी मैंने share किया हुआ है, आप लोग जा कर के चैनल में देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं चार इंच के हिसाब से साड़ी जो है कट कर ले रही हूँ और उसी से मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही प्यारा सा मैट। तो बस चलिए इसको हम कट कर लेते हैं, उसके बाद आगे का दिखाते हैं। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो में कंटिन्यू बने रहिएगा और पसंद आएगा तो लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा और साथ ही में कमेंट करके अपनी राय भी ज़रूर दीजिएगा। तो यहाँ पे हम साड़ी जो है काट लेते हैं। तो साड़ी काटने के बाद इसको मैं अलग कर दूंगी, उसके बाद मैं बोरी लूँगी। और तो यहाँ पे ये देखो पुरानी वाली बोरी मैं ली हूँ, चावल की बोरी थी, तो इसका भी मैं बनाने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगी, इसको हमें पूरा नहीं काटना है, मतलब इसको हमें क्या करना है, लंबाई से ही काटना है। तो क्या करेंगे, हम दोनों साइड आरी आरी काट लेंगे। तो सबसे पहले मैं हाथों से ही प्रेस कर ले रही हूँ ताकि हमारी जो बोरी सुकड़ी हुई है वो थोड़ा सा सही हो जाए। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से हम हाथों से ही कर ले रहे हैं और करने के बाद इसकी हम साइड साइड दोनों तरफ से कटिंग कर लेंगे और नीचे की साइड हमें नहीं काटना है। तो ये देखिए हमें नीचे की साइड नहीं काटना है, तो यहाँ से हमें काटना है। तो यहाँ से हम काटना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम दोनों साइड बोरी से काट लेंगे और काटने के बाद इस तरह से खुला कर देंगे और खुला करने के बाद पीछे जो नीचे सिलाई हुई है उसको हम खोल करके फिर से सिल लेंगे। तो यहाँ पे सब हमारा रेडी हो चुका है। और चलिए यहाँ पे देखिए दो भाग में हुआ है, उसको भी हम जोड़ लेते हैं क्योंकि पहले से सिला हुआ था लेकिन बहुत ज़्यादा मोटा लग रहा था, इस वजह से मैंने खोल दिया हुआ है। तो चलिए पहले उसकी हम सिलाई कर लेते हैं। तो यहाँ पे इतने सारे पीसेस जो हैं तैयार हो चुका है। तो पहले जो बोरी हमारी खुली हुई है उसको हम सिल लेते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए दोनों साइड से खोल दी हूँ। खोलने के बाद मैं क्या करूँगी, एक दूसरे के ऊपर इस तरह से रख करके सिल दूँगी। बाकी जो सुकड़ा हुआ है इसको भी मैं सही कर लूँगी क्योंकि नीचे जो बोरी थी वो मोड़ करके सिलाई करी गई थी, जिससे बहुत ज़्यादा मोटा लग रहा था, तो इस वजह से मैंने खोल दिया है। तो चलिए फाइनल में हम इसकी सिलाई कर लेते हैं और उसके बाद इसकी जो सुकड़न है उसको भी हम हटा लेते हैं। तो यहाँ पे फाइनल में मैंने सिल लिया हुआ है, ये देखिए। अब जो हमारी बोरी है आगे पीछे घट बढ़ हुई है उसको हम बराबर कर लेंगे। तो बराबर करने के बाद यहाँ पे मैं ये साड़ी का एक टुकड़ा ली हूँ और पीछे के साइड करते हुए इस तरह से मैं सिल लूँगी। तो यहाँ पे मैं लंबाई से पहले आरी आरी सिल ले रही हूँ क्योंकि बोरी जो है उखड़ रही थी, इस वजह से मुझे पहले सिलना पड़ा। तो इस तरह से हम यहाँ पे इस तरह से एक गोटा पट्टी तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हमें मोटा ही रखना है, तो इस तरह से हम मोटा करते हुए यहाँ पे इसको कंप्लीट कर लेते हैं।
तो ये देखिए फाइनल में हमारा एक साइड का कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए आगे का भी दिखाते हैं आपको। तो इस तरह से पहले हम लंबाई जो है सारा कंप्लीट कर लेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए इस तरह से हम लंबा लंबा सिलते जाएंगे और इस तरह से हम लंबाई और चौड़ाई दोनों को देखते हुए सिल लेंगे। तो यहाँ पे हमें बॉक्स बनाना है। तो यहाँ पे मैं इस तरह से निशान बना ले रही हूँ कि कितने दूरी पे हमें सिलाई करनी है। तो ये देखिए इस तरह से हम बॉक्स बनाते जाएंगे। तो पहले मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ कि यहाँ पे जो मैंने पट्टी तैयार किया हुआ था उसको मैं सील करके नहीं कर रही हूँ। हम एक ही साथ इस तरह से मोड़ेंगे और मोड़ते हुए एक ही बार सिलाई कर लेंगे तो हमारा जो है दोनों काम एक साथ हो जाएगा। नहीं तो हमें क्या करना होता, पहले हम पट्टी को सिलते फिर उसको पलटते उसके बाद ज्वाइन करते तो हमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता। ऐसे में इस तरह से हम मोड़ते हुए एक साथ ही सिल लेंगे तो आसान होता है, कोई ज़्यादा परेशानी नहीं होती है और बहुत जल्दी बनके तैयार होता है। तो इस तरह से हम कपड़े को मोड़ते जाएंगे और एक लंबी सिलाई करते जाएंगे। तो इस तरह से हम लंबाई कर लेंगे। और अभी मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ कि इस तरह से लंबाई करने के साथ साथ हमें चौड़ाई भी करनी है। तो हमें बॉक्स बनाना है, उसके हिसाब से डिज़ाइन डालना है। तो आप चाहो तो जिस तरह का डिज़ाइन पसंद हो उस तरह से डिज़ाइन डाल सकते हो। फिलहाल मैं आज यही करने वाली हूँ। तो यहाँ पे पहले मैं क्या करूँगी, ये देखिए इस तरह से मैं चौड़ाई की तरफ कर ले रही हूँ। तो यहाँ पे हमारी पतली सी चटाई बनके तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए काफ़ी ज़्यादा आसान है सिलने में, कोई भी दिक्कत नहीं होती है। तो यहाँ पे इस तरह से कर देंगे, एक्स्ट्रा जो है उसको हम कट कर लेंगे और इस तरह से दूसरे साइड भी हम सिल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारा ये वाला भाग कंप्लीट हो चुका है। अब हमें क्या करना है, लंबाई से करना है। तो ये देखिए अब हम क्या करेंगे, इस तरह से लंबाई में सिलते जाएंगे। तो हमें सेम यही करना है, एक बार जो है लंबाई करनी है, एक बार चौड़ाई करनी है। तो इस तरह से हमें सारे बॉक्सेस जो है तैयार कर लेने हैं। तो यहाँ पे मैंने आधा कंप्लीट कर दिया हुआ है। इसके बाद मैं इसको छोड़ दूँगी और छोड़ने के बाद फिर से मैं दूसरा वाला तैयार करूँगी। तो ये देखिए इस तरह से हम सिलते जाएंगे। तो इसे बनाना बहुत ही आसान है, बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगती है और बहुत ही कम टाइम में तैयार हो जाता है। साथ ही साथ हमारे जितने भी पुराने चीज़ होते हैं वो फिर से यूज हो जाते हैं और काफ़ी ज़्यादा सुंदर भी बन जाते हैं। तो इस तरह से आपके घर में पुराने कपड़े पड़े हुए हैं, ये साड़ी ही नहीं है तो कोई बात नहीं, आप छोटे-छोटे कपड़े या टुकड़े का भी जोड़ जोड़ करके इस तरह से बना सकते हैं। तो चलिए फाइनल में इस तरह से हम सारा कंप्लीट कर लेते हैं, उसके आप उसके बाद आप लोगों को दिखाते हूँ। तो यहाँ पे लगभग हमारा कंप्लीट हो चुका है, अभी थोड़ा बचा हुआ है। तो ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है। तभी यहाँ पे हमें दो तीन राउंड और बनाना है, तो चलिए उसको भी हम कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद आपको दिखा रहे हैं। तो फाइनल में सबसे पहले मैं क्या करूँगी, साइड साइड सिलाई कर लूँगी। तो यहाँ पे इस तरह से मैं साइड भी कर ले रही हूँ।
तो इस तरह से हम मोड़ते हुए पट्टी तैयार कर लेंगे। तो यह भी हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो ये देखिए अब यहाँ पे निशान बना रहे हैं, हमें एक और करना है। तो फाइनल में हमारा यहाँ बन के रेडी हो गया है। अभी मैं आप लोगों को पूरा खोल करके फैला करके दिखा रही हूँ। तो इस तरह से दोस्तों आप लोग बना सकते हैं एक प्यारी सी लंबी सी चटाई। आप चाहो तो उसे अपने दरवाजे के पास या बेड के पास कहीं भी बिछा सकते हैं। ये देखिए बहुत ही प्यारा लुक दे रहा है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को प्यारा वीडियो लगा होगा, तो आप लोग ज़रूर बताइएगा। और बहुत ही easy है, साथ ही साथ आपका बोरी भी यूज हो जाएगा और जितने भी आपके घर में फटे पुराने कपड़े हैं वो भी यूज हो जाएगा। तो दोस्तों मिलती हूँ कल आप लोगों के साथ एक नए ब्लॉग में नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ, ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट दीजिए और जल्दी से वन के कंप्लीट कीजिए।